नमस्कार साथियों, नमस्कार भाइयों और बहनों एवं मेरे दर्शकों, आप सभी का स्वागत इस वीडियो में। आप सभी के लिए काफ़ी बड़ा अपडेट आया है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की तरफ से कराए जाने वाला नेट का एग्ज़ाम, नेशनल राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा यानी कि आपका नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। अब आपको बताना चाहूँगा ये एग्ज़ाम जो होता है, ये एग्ज़ाम होता है यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के अंदर। अगर आपको JrF और assistant professor ऐसे पोस्टों पर अगर आपको recruitment आगे चाहिए आने वाले फ्यूचर में, तो उसके लिए आपको ugc net देना कंपलसरी रखा गया है, मैंडेटरी या मस्ट रखा गया है। मतलब आपका ये होता है कि आपको ये देना एग्ज़ाम ज़रूरी होता है। अगर मान लीजिए आप किसी कॉलेज में, किसी भी यूनिवर्सिटी में, भारत के अंदर, इंडिया कंट्री काफ़ी, जैसा आप जानते हैं काफ़ी बड़ा है इंडिया कंट्री और काफ़ी उसके अंदर राज्य है और काफ़ी यूनियन टेरिटरीज है, जैसे कि हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, jharkhand, odisha, मेघालय, मणिपुर, kerala, कर्नाटका, असम, तेलंगाना और दमन एंड दीव, अंडमान एंड निकोबार, लक्षद्वीप, दिल्ली जैसे नाम के यूनियन टेरिटरीज भी हैं। तो आपको बता दूं कि इंडियन गवर्नमेंट ने, भारत सरकार ने अपने डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन यानी कि एजुकेशन के डिपार्टमेंट के अंदर आने वाला ये फील्ड रहेगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि ये आपके यूनिवर्सिटीज़ कॉलेज में पढ़ाने के लिए या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर्स की पोस्ट के लिए ये recruitment करने के लिए, इन पोस्ट पर recruitment के लिए पहले आपको ये एग्ज़ाम देना होता है। जैसा कि आप जानते हैं डॉक्टर, डॉक्टर या फिर मेडिकल फील्ड के लिए आप नीट का एग्ज़ाम देते हैं, suppose for the admission in the colleges and the universities in M B B S and M D और एक्सेट्रा जो भी आपके कोर्स होते हैं मेडिकल में। सेम एज इसमें भी आपका होगा ugc net का एग्ज़ाम, जो कि assistant professor का पोस्ट और इसके अलावा जो दूसरा पोस्ट है आपका jrf, ये पोस्ट की recruitment जब भी होगी तो आपके आपसे ugc net का एक मार्कशीट मांगा जाता है, आपसे कहा जाता है आपने ugc NET exam दिया है या नहीं, तो वो हो जिनने भी दिया होगा उन्हीं को recruitment में शामिल किया जाता है, recruitment के प्रोसेस में, recruitment के जो भी आपके एग्ज़ाम होते हैं उसके लिए। तो आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पर ugc net का जो एग्ज़ाम का फॉर्म है जो आपके दिसंबर 2023 में होगा, उसके लिए आपकी डेट एक्सटेंड हुई है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये जो है ये एक्सटेंड हुई है आपके कैंडिडेट स्टूडेंट डिमांड पर, दूसरा लोगों के डिमांड पर हुआ है, लोगों के ट्वीट्स की वजह से हुआ है। और उन्होंने कहा था कि बहुत लोगों को लेट पता लगा था notification के बारे में और इस चक्कर में उनका फॉर्म ना रह जाए, इसीलिए यहाँ पर nta की तरफ से जो आपका नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, जो कि इंडिया के अंदर डिफरेंट टाइप्स के एग्ज़ाम करवाने का एक ज़िम्मा उठाती है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है, और ये जो nta है ये ugc NET के अलावा नीट, उसके अलावा jee mains जैसे एग्ज़ाम्स और, और भी तरह तरह के रिक्रूटमेंट्स के एग्ज़ाम कराने का काम nta करती है। उसी में से ugc NET का एग्ज़ाम है जिसके लिए डेट एक्सटेंड हुई है। ये काफ़ी बड़ा अपडेट रहेगा दोस्तों। आपको बता दूं ये ऑल इंडिया अपडेट है, मतलब आप समझिए कि पूरे देश भर में जो भी लोग ugc NET देंगे उसके लिए जो फॉर्म भरने वाले हैं उनको उनके लिए डेट बढ़ाई दी बढ़ा दी गई है। हालांकि हमने इसका notification कवर नहीं किया था क्योंकि हमारे पास पहले ही हमारे पास और भी सारे जो बहुत सारी कंटेंट था, हमारे पास बहुत सारी ऐसी टॉपिक्स थे जिसको हमें कवर करना ज़रूरी था, इस वजह से हमने इसको कवर नहीं किया था। बट अब मैं आपको साफ साफ बताना ये चाहूँगा कि उसका notification अभी आपको इसी वीडियो में दिखा रहा हूँ और आप जल्दी से जल्दी इस पर जाकर अप्लाई कर देना जो भी एलिजिबल होता है। notification का लिंक मैं वीडियो के नीचे डाल दिए मैंने सारे लिंक, जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो। सपोज मानिए आपको notification में कोई भी पॉइंट समझ ना आए तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसको हम क्लियर कर लेंगे। लेकिन मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आप उस पहले उस notification को अच्छे से समझ लीजिए, और समझने का ज़्यादा समय नहीं दिया गया है, यहाँ पर सिर्फ तीन दिन एक्सटेंड हुई है डेट, यानी कि अगर हम बात करें तो इसमें आपको तीस अक्टूबर तक इसकी डेट बढ़ाई गई है, जो कि मेरे हिसाब से फिर भी एक सही समय है ऑनलाइन में अगर आप जानें। जैसे कि अगर मैं इस वीडियो की बात करूँ तो आप इस अपडेट को अगर देश भर में फैलाते हैं जितना जल्दी उतना जल्दी लोगों तक ये अपडेट पहुँचेगा और वो अप्लाई कर पाएंगे। अब मान लीजिए इसमें अगर लेट हो जाएगा तो इसके बाद मुझे नहीं लग रहा है कि सेकेंड चांस मिलने वाला है डेट एक्सटेंड में, तो आप समय से अप्लाई कर देना। इसमें मैं आपको बता देता हूँ ये ugc NET का एग्ज़ाम होता किस लिए, मैंने जैसा कि अभी बताया भी। आप सपोज देखिए ये notification है, ये दिसंबर में एग्ज़ाम होगा आपका ईयर एंड में, और इसमें आप देख सकते हैं सारी चीज़ें हैं इसके अंदर notification के अंदर। notification काफ़ी लंबा है लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट है सारे कि भाई ये एग्ज़ाम क्या है, ये एग्ज़ाम क्यों देना पड़ता है, इसकी एलिजिबिलिटी क्या होती है, क्वालिफिकेशंस क्या क्या चाहिए होती है और इसके फ़ायदे क्या क्या होते हैं इस एग्ज़ाम के, वो सब। ये काफ़ी recruitment के बेस पर ये एग्ज़ाम भी नेशनल लेवल पर आने वाले बड़े एग्ज़ाम्स में से एक है। जैसे कि अगर बात करूँ जेई की, एडवांस की, नीट की, उनमें से ही एक एग्ज़ाम है ये, आप ये समझ लीजिए। तो ये कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं है कोई आप सोच रहे हो कि ये कोई ऐसा ही है बस एग्ज़ाम कि इसको क्या ही देना, हम दूसरे कुछ और दे देंगे, तो ये एग्ज़ाम उनमें नहीं आ रहा है। तो ये notification रीड कर लेना आप, मैंने आपको बता दिया है। दूसरा आप देखिए ये ये तीस सितंबर को notice आया था, इसमें बोला गया था कि अट्ठाईस अक्टूबर के पाँच बजे तक फॉर्म भरा जाएगा। अब इसमें अट्ठाईस अक्टूबर यानी कल पाँच बजे तक शाम में फॉर्म भरा जाएगा, लेकिन अब नया notice निकाला गया है कि हम इसको बढ़ा के तीस अक्टूबर के लिए तक कर दे रहे हैं, यानी कि हम इसको दो दिन, दो से तीन दिन और इसको आगे बढ़ा रहे हैं। ये बढ़ा रहे हैं। अब इन्होंने रीज़न क्या दिया है वो हम देखते हैं, क्या रीज़न इन्होंने बताए हैं notice के अंदर, उसको भी हम देखेंगे।
तो ये रहेगा आपका। चलिए आगे चलते हैं। हमारे पास ये हमारा notice है, इसको डिस्कस करेंगे। ये आपका अप्लाई लिंक है, ये लिंक मैंने वीडियो के नीचे दिया है, इससे आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। इस एग्जाम पर आप देखेंगे तो UGC NET दिसंबर में जो हो रहा है उसके लिए यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर ये रजिस्टर्ड के लिए रहेगा। जो फ्रेशली अप्लाई करेंगे उसके लिए यहाँ पर न्यू कैंडिडेट रजिस्टर्ड हेयर, इस पर आपको दिख रहा होगा ये वाला जो ग्रीन कलर का आ रहा है लेफ्ट साइड में, ये आपको दिख रहा होगा if you are a new candidate, इसके नीचे ही सही जो लिखा हुआ है इसमें आपको क्लिक करके जाके अप्लाई करना है। ये न्यू के लिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी बहुत से ऐसे लोग हैं जो न्यूली फ्रेशली अप्लाई करेंगे। अभी देखिए कम से कम वन लाख के करीब तो मेरे को लग रहा है कि फॉर्म अभी दो तीन दिन में ही भर जाएंगे, क्योंकि जो लोगों को अभी पता लग रहा होगा। ये आज का notice है, इसको समझ लीजिए। एक्सटेंशन डेट में बढ़ा दी गई है, इसमें फॉर्म के डेट्स को बढ़ाया गया है। देखिए यहाँ पे मैंने बोला ना आपको, वही चीज़ होती है, बिना किसी रीज़न के कभी कोई बढ़ाता नहीं है डेट, कोई ऐसे एक्स्ट्रा फ़ायदा नहीं देता है। रिसिप्ट ऑफ वेरियर, यहाँ पर अलग अलग उनको जो है रिप्रेजेंटेशन आया, अलग अलग कैंडिडेट की तरफ से ये आया कि हाँ, इस फॉर्म के डेट्स को बढ़ाया जाए, तो उसके डिमांड पर, कैंडिडेट्स डिमांड पर इस फॉर्म को बढ़ा दिया गया। कैंडिडेट कौन होते हैं? कैंडिडेट वो होते हैं जो एग्जाम में अपीयर होना चाह रहे हैं इस इस, इस एग्जाम के प्रोसेस में। अभी एग्ज़ाम होता किसके लिए है? जूनियर रिसर्च फेलोशिप और assistant professor जैसे पोस्ट होते हैं, ये आपके कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में प्रोफेसर्स के जो पोस्ट होते हैं, JRF के जो पोस्ट होते हैं, उनके लिए उनकी recruitment के लिए आपको पहले ये एग्ज़ाम देना ज़रूरी होता है। ये एग्ज़ाम नहीं देंगे तो आपको कोई भी यूनिवर्सिटी कॉलेज उस recruitment में नहीं लेगा जो कि JRF और एपी के पोस्ट के होंगे। इसी वजह से ये एग्ज़ाम ज़रूरी है। और ये एग्ज़ाम को कंपलसरी या मैंडेटरी जो करा है वो Govt of India ने करा है, तो मैंने आपको ये भी बता दिया है। आगे चल लेते हैं यहाँ पर थोड़ा। पहले जो डेट थी वो 28 अक्टूबर थी, अब उसका थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर करा गया है, यानी कि इसमें पूरे के पूरे तीन दिन कंप्लीटली बढ़ाए गए, ट्वेंटी नाइन्थ, ट्वेंटी और थर्टी और थर्टी फर्स्ट, तीन दिन पूरे बढ़ाए गए। और इसमें आप देखेंगे तो पाँच बजे की बजाय उन्होंने बारह बजे कर दिया, यानी कि सेवन आवर और एक्स्ट्रा दे दिए उन्होंने, यानी कि पूरे आप कह सकते हैं three day seven hour extra उन्होंने कर दिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए। बात करें यहाँ पर फीस के लिए, फीस के लिए भी उनका सेम समय रहेगा। अब ये बात याद रखिएगा, फीस का समय पहले जो था उसमें एक दिन एक्स्ट्रा था फॉर्म के डेट्स के साथ, इस बार एक्स्ट्रा नहीं है। करेक्शन आप एक, एक दो तीन नवंबर के तीनों इन तीनों दिनों में कर सकेंगे अपने फॉर्म के अंदर। उसमें भी आप कुछ स्पेसिफिक फील्ड में करेक्शन कर सकेंगे जो कि आपके notification में मेंशन था, आप उसको जाकर चेक कर लीजिए।
अब बात करते हैं इन केस एनी कोई कैंडिडेट डिफिकल्टी फेस कर रहा हो, प्रॉब्लम फेस कर रहा हो अप्लाई करने के लिए, तो ये आपका जीरो डबल वन करके नंबर है, इस पर कॉल करिए या फिर ईमेल करिए U G C net at the rate N T A को, जिससे कि आपका वहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। और ये ज़रूर करना, अब मान लीजिए आपको प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म में, तो आप इसमें ये आप बैठे, आप ये मत सोचना चलो ठीक है बाद में देखते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए भाई, समय काफ़ी कम है इसमें, आपको ये फिर बाद में ऐसे नहीं बोल सकते आपकी भाई प्रॉब्लम हो रही थी फॉर्म में तो इस वजह से हमें अलग अलग से समय दिया जाए, ऐसे किसी के लिए नहीं होता। ये चीज़ मैं बता रहा हूँ, ये ऐसे कॉमन से क्वेश्चन उठ जाते हैं कभी कभार दिमाग में, तो उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ, तो इस बात का ध्यान रखना और ईमेल कर देना अपनी प्रॉब्लम को। For candidate who have verified Aadhaar, no change allowed in mobile number. अब देखिए करेक्शन में क्या क्या चेंज हो सकते हैं। करेक्शन में आप जैसे अपने अपने आधार वेरीफाइड कर लिया है जिन लोगों ने, मतलब वो लोग मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस और परमानेंट एड्रेस जैसी चीज़ों को जो है नहीं कर सकते चेंज। अपने नाम में, डेट ऑफ बर्थ में, जेंडर में चेंज नहीं कर सकते, फोटो में चेंज नहीं कर सकते, ये सारी चीज़ें हैं। आप देखेंगे तो चेंज आप किस में कर सकते हैं, अपने फादर के नेम में, मदर के नेम में चेंज कर सकते हैं अगर गलती से कुछ और डाल दिया हो। आप यहाँ पर एनी वन ओनली कैंडिडेट जिसने आधार कार्ड को मॉडिफिकेशन नॉट यूज, उसने अपने आधार कार्ड को मॉडिफिकेशन के लिए यूज़ नहीं करा हो, तो वो अपने नाम में या फादर, फादर के नेम में इनमें से किसी एक चीज़ में मॉडिफिकेशन करेगा। तो समझ रहे होंगे कुछ ही चीज़ें होंगी जिसमें चेंज होगा। तो फॉर्म अभी जो आप भरने वाले हैं जो लोग, तो वो बिल्कुल ध्यान से फॉर्म को भरेंगे। सारे अपडेट यहाँ हो चुके हैं इस नोटिफि-, इस notification के भी और इस अपडेट के भी। कोई भी डाउट रहे कमेंट कर देना। मिलेंगे आपसे नए टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।